Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही यूनिक सा knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, gents half sweater, full sweater में डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो स्टिचेज चाहिए होंगे वो एट के मल्टीपल से होंगे, प्लस फाइव फंदे एक्स्ट्रा होंगे और ये जो डिज़ाइन टोटल सिक्सटीन रॉ का डिज़ाइन है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe me another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए मैंने यहाँ पर ट्वेंटी वन फंदे लिए हैं, सिक्सटीन फंदे एट के मल्टीपल्स लिए हैं, प्लस थ्री फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और टू फंदे स्टिच किए होंगे और बेस देने के लिए टू रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। ऐसे स्लिप करेंगे और इस सारी रॉ को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड। इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे सेकंड रॉ, और इसकी सभी रॉन्ग साइड रॉस हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे। थर्ड रॉ राइट साइड ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, वन टू थ्री, दो फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया। ये हमारा एट फंदों का पैटर्न है। ये देखिए One, two, three, four, five, six, seven, eight. फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए तीन फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। लास्ट में फोर फंदे हैं, तीन फंदे सीधे, वन, टू, थ्री, ऐसे सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है, फोर्थ रॉ है रॉन्ग साइड। इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। फिफ्थ रॉ राइट साइड, इस सारी रॉ को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनेंगे। सिक्स रॉ रॉन्ग साइड, इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। Seven row right side, same row third की तरह ही बुनेंगे, ऐसे स्लिप करेंगे। तो देखिए रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, वन टू थ्री, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। लास्ट में फोर फंदे हैं, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, ऐसे सीधा बना लेंगे। सेवन रॉ कंप्लीट हो गई है, एट रॉ है रॉन्ग साइड, इस रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे।
रो नाइन राइट साइड, इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। टेंथ रो रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनेंगे। रो इलेवन राइट साइड, फिर से इसे रो थर्ड की तरह ही बुनेंगे, एज इट इज़ स्लिप करेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, वन टू थ्री, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। लास्ट में फोर फंदे हैं, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, ऐसे सीधा बना लेंगे। इलेवन रो कंप्लीट हो गई है, ट्वेल्व रो है रॉन्ग साइड। फिर से इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रो थर्टीन राइट साइड, इस सारी रो को सीधे सीधे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे।
रो फोर्टीन रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रो फिफ्टीन राइट साइड। अब देखिए एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फाइव फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट। ये देखिए इस तरफ को फ्रंट लूप से तीन फंदे आगे लेकर जाएंगे, बैक लूप से दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे और फाइव फंदे सीधा बुन लेंगे। वन टू थ्री फोर फाइव। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, वन टू थ्री फाइव फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू थ्री फोर फाइव। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री फाइव फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, twist to right, front loop से तीन फंदे आगे लाएंगे, बैक लूप से दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे और फाइव फंदे सीधा बुन लेंगे। One two three four five. Last में फोर फंदे तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री ऐसे सीधा बना लेंगे। रो फिफ्टीन कंप्लीट हो गई है। सिक्सटीन रो रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए रो सिक्सटीन कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू सिक्सटीन रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.